हेलो फ्रेंट्स जैसे कल डिसकस किया था टार्गेट वन होगा 24,850 और एक सर्प्राइज बोनस जो की नहीं मिला वो होगा 25,000 बट आप देखोगे टार्गेट वन जो की है एक्जाक्ट एक्जाक्ट 24,850 तक गया उसके बाद रेड कैंडल आई तो आपको समझ जाना की कुछ गड़बढ है बट आड दे सेम टाइम अब यहां पर आप जब देखोगे तो पिछला जो हाई था उसके नीचे मार्केट नहीं गया है तो फिर भी मेरे हिसाब से मार्केट में अभी भी बुलिशनेस है कल फ्राइडे है कुछ जबर्दस दमा का हो सकता है अभी भ कम्यूनिटी के लिंक है उसे क्लिक करके हमारे फैमिली के साथ नहीं जुड़े तो आप बहुत कुछ मिस्स कर रहे हो तो सबसे पहले वॉट्सब कम्यूनिटी के कि क्लिक करना मत भूलना अब यहां पर आके देख ए है यहां पर सबसे पहले आज का जो अनलेसिस देखेंगे बैंक निफ्टी में सी 93 पॉइंट्स कैप्चर किया बट निफ्टी के हीरो जीरो आज चले ही नहीं क्योंकि आपको खुद को पता रहे का साइडवेज मार्केट एंड एंड में था और हाडली आप पाच या छे पॉइंट 24,800 पे इतना चिपका रहा कि 24,820 जाता था तो 24,006 जाता था बट एक मिनिट के लिए भी ऐसे नहीं होगा कि 24,780 आया 770 आया और फिर उपर चला गया इसके कारण हुआ क्या तो बड़ा मुह हम एक चार या पाच पॉइंट का जो की परसंटेज में बहुत बड़ा होता है नहीं कैच कर पाए चलो देखते हैं टॉप न्यूस क्या है अदानी ग्रूप तूस लुकिंग तू सेल अप तू 5 परसंट सेक इन अदानी पावर एंड अंबूजा सेम अब शेर बाइबाक तो करना है जो कि कल की न्यूस इसलिए 20 टक का उपर था बट बाइबाइबाक कर रहा है 72 करोड जो आज देखलेर किया इसके लिए नीचे गिरा डाबर साइंस MOU विद तमिलनाडी गवर्मेंट तू इन्वेस्ट रूपीस 400 करोड इन फर्स्ट आफिट शेरिंग यह सब नहीं करते सिर्फ एक कस्टमर सपोर्ट नंबर है 9152615121 जहां पे हम बस और जबस आपको वाट जो कोर्स है उसके मार्केट का अनलिस सिखाते हैं अब यहां पे आप देख सकते हो कि बहुत सारे लोग ट्रेंड के अनलिस पूछते हैं तो यहां पे अगर आप देखोगे टाटा इंवेस्टमेंट येस बैंक ओला इलेक्रिक रंजीत यूजर और अनजली जी ने पूचा है तो आप चाते हो कि अगर मैं भी आपके लिए अनलेसिस करूं तो जटपट मुझे यहां पे कमेंट सेक्शन में दाल देना और चलते हैं हम कहूंगा 70-80% पैटन बनता है 70% पैटन कुछ इस तरीके से बनता है अब यह प्यूरली पैटन है तो मुझे मत पूछना की इसका लॉजिक क्या है क्या नहीं है अगर मैं अब समझाने जाऊंगा तो मुश्किल हो जाएगी यह थोड़ा सा एक्जाजरेट यानि कि बड़ा चड़ा के दिख रहा हूं बट 25200 तक यह पैटन बन जाता है 60-70% चांसे यह पैटन बनने के अब इसके लिए मैंने कहा कि कल आज का दिन तो जैकपोट नहीं लगा भले टार्गेट वन अच्छी हो गया जैकपोट कल के दिन में लग सकता है बट अगर आप यहां पे दूस तरफ देखोगे तो और एक चीज हो सकती है 15 मिनिट में जिसका मैं अनलिसिस करना चाहता हूं कि आप देखोगे तो यह भी हो सकता है कि जो लोवेस्ट है कल के हिसाब से जिस तरीके से मैंने कहा था 24,650 के नीचे मार्केट में बेरिशनेस है अब यह थोड़ा सा आप समझ अगर 24,650 के यहां पर कुछ ऐसी ग्रीन कैंडल बनती है तो यह बेरिशनेस नहीं है बट 24,650 के यहां पर कुछ ऐसी कैंडल बनती है तो यह डेफिनेटली बेरिशनेस है और यह आपको लेके जाएगा 24,500 के पास तो होप आपको समझ में आया रहेगा अगर मार्केट समझो क्यों की साइडवेज है तो नीचे जाके उपर आने के चांसेज बहुत जादा रहते हैं तो 24,650 तक भी नीचे आया तो इतना जादा कंसर मत हो ना यह थोड़ा सा मैं ओवराल व्यू बता रहा हूँ स्काल्पिंग के लिए नहीं बता रहा हूँ और यहां पर दो चीज़े अगर ग्रीन कैंडल बनी खुश होना उपर जाएगा रेड कैंडल बनी थोड़ा सा बेरिश व्यू मार्केट में बन रहा है 24,500 तक या 550 तक जा सकता है और जो मैंने डेली में पैटन किया जो बहुत से बार होता है वो तो अगर सुबह को हो गया तो जैकपॉट ही लग जाता है फिर वो 25,000 तक नहीं रुखता है वो 25,100 तक जा सकता है जो कि एक जैकपॉट पैटन होगा तो यह रहा निफ्टी का अनलेसिस चलो बैंक निफ्टी अनलेसिस देखते हैं आप देखोगे बैंक निफ्टी में कुछ न कुछ मूमिंट मिल जाता है और यहां पर आप देखोगे बैंक निफ्टी का फिलाल का मुझे बेरिश ही दिख रहा है यानि कि मुझे नहीं दिख रहा है कि सुबह को बहुत जादा बड़ा मुझ आएगा उससे अच्छा जो बन रहा है पैटन वो म का पहला टार्गेट होगा 51-200 का दूसरा टार्गेट होगा तो जो कल का आनिलिसिस दिख रहा है तो 50,800 से लेके 50,750 यह पहले लेग होगा जो की नीचे आ सकता है और वहां पे जब कुछ ग्रीन कैंडल इस तरीके से अगर बन गई फिर जाके 51 के टार्गेट वन और अगर आप रिस्क टेकर है तो टार्गेट टू 51,200 तो यह हो गया अनिलिसिस बैंक निफ्टी का अब चलो देखते हैं टाटा इंवेस्ट कौन से अंगल से दिख रहा है तो टाटा इंवेस्टमेंट अगर आप वीकली देखोगे तो चल रहा है रिकावरी हो रही है ट्रेंड में यह उपर आ सकता है दो तीन हफते इंतजार करना पड़ेगा कंसॉलिडेशन मेरे हिसाब से खतम हुआ है पूरी तरीके से कंफर्मेशन नहीं है बट होने के चांसेज है येस बैंक अगर हम वीकली देखेंगे तो में कहूंगा येस बैंक फिलाल इतना अच्छा नहीं है ओ आप अपना देख सकते हैं तो होप आपको अनलिस पसंद आया रहेगा चैनल को सब्सक्राइब बेल बेटन को हिट और डिस्क्रिप्शन में जो वाट्स आप कम्मुनिटी की लिंक है उसे क्लिक करके हमारे फैमिली के साथ जुढना मत बूलना कल फ्राइडे है सेंसेक्स की एक्सपाइरी रहेगी बहुत ही एक्साइटिंग दिन हो सकता है जैसे कल के लास्ट फ्राइडे था तो मिलते है कल बहुत एक्सेलेंट अनलिसिस के साथ मार्केट में थैंक्स अलॉट